शिव, शंभू, नीलकंठ, गंगाधर ऐसे अनेकों नाम से बुलाते हैं हम अपने महादेव को। लेकिन क्या कभी आपने जानने की कोशिश करी कि कौन है शिव?
अरे शिव, थोड़ा सा परिचय मिल, होश उड़ जाए कि शिव है क्या।
इस वीडियो के अंदर हम आपको कुछ शिव जी के ऐसे चमत्कार बताएंगे जिससे आपको भी अंदाजा लग जाएगा कि शिव जी कौन है। अच्छा, क्या होगा अगर मैं आपसे बोलूं कि हमारे देश में एक ऐसा भी मंदिर है जिसका शिवलिंग हर 12 साल में टूट जाता है, लेकिन उस मंदिर का पुजारी उस शिवलिंग को वापस से नया जैसा बना देता है। ये मंदिर हिमाचल राज्य के कुल्लू जिले में पड़ता है और इस मंदिर का नाम बिजली महादेव मंदिर है। इस मंदिर के शिवलिंग पर हर 12 साल में एक बार बिजली गिरती है, जिसकी वजह से मंदिर का शिवलिंग कई हिस्सों में टूट जाता है और फिर मंदिर का पुजारी मक्खन की हेल्प से टूटे हुए शिवलिंग के हिस्सों को जोड़ देता है। और हैरानी की बात यह है कि कुछ समय बाद शिवलिंग पूरी तरीके से जुड़ जाता है। और अगर शिवलिंग के पास कान लगाकर सुनो, पहाड़ के नीचे बहने वाली पार्वती नदी के बहने की आवाज आती है। जब बात हो महादेव की तो कैलाश पर्वत की बात तो आती ही है। बहुत सारे लोग ये बोलते हैं कि महादेव यहाँ पे अपने परिवार के साथ निवास करते हैं और कई लोग ये भी कहते हैं कि ये कैलाश पर्वत एक स्पेसशिप है। साल 1999 में रशिया की एक टीम ने कैलाश पर्वत पर चढ़ाई करी थी। उनका मानना यह था कि कैलाश पर्वत के बारे में बोली गई हर बात झूठी है और फिर पूरी टीम ने कैलाश पर्वत पर चढ़ाई शुरू करी और बहुत जल्द उस चढ़ाई को करना बंद भी कर दिया। लेकिन क्यों? उन सबसे एक इंटरव्यू के अंदर पूछा गया कि आप कैलाश पर्वत की चढ़ाई में फेल क्यों हो गए, तो उन्होंने बताया, जब हम कैलाश पर्वत की चढ़ाई कर रहे थे तो हमें लग रहा था कि हम एक ही जगह पर बार बार आ रहे हैं और हम आगे का रास्ता भी नहीं देख पा रहे थे। हमारे कंपास भी काम करना बंद कर चुके थे। हमें ऐसा लग रहा था कि हमारे शरीर के नाखून और बाल बहुत तेजी से बढ़ रहे हैं और हमें वहां बहुत तेजी से ओम नाम की आवाज भी आ रही थी। आखिर में उन्होंने बोला कि कैलाश पर्वत पे कुछ तो ऐसा है जो हमारी कल्पना से बहुत बड़ा है। शिवजी को समझना हर किसी के बस की बात नहीं है। स्तंभेश्वर महादेव मंदिर, ये मंदिर अरेबियन सी के पास है। 150 साल पहले ये मंदिर खोजा गया था। इस मंदिर का उल्लेख हमें महाशिव पुराण के रुद्र संहिता में मिलता है। ये शिवलिंग 4 फुट लंबा है। स्तंभेश्वर महादेव मंदिर दिन में 2 बार कुछ समय के लिए गायब हो जाता है और इसका कारण समुंदर है। समुंदर भी खुद इस मंदिर का दर्शन करने आता है। दिन में 2 बार ये मंदिर समुंदर के अंदर होता है। लेकिन हैरानी की बात तो यह है कि इतने सालों से समुंदर पूरी तरीके से शिवलिंग को डुबा देता है, लेकिन आज तक स्तंभेश्वर महादेव मंदिर के शिवलिंग को कुछ नहीं हुआ। क्या आपको पता है स्विट्जरलैंड में दुनिया की सबसे बड़ी सन लैब के बाहर नटराज की एक बहुत बड़ी मूर्ति लगी हुई है, लेकिन क्यों? सन लैब में ही हिग्स बोसॉन की खोज हुई थी, जिसको हम गॉड पार्टिकल के नाम से भी जानते हैं। हिग्स बोसॉन की खोज 2 साइंटिस्टों ने मिलकर करी थी, जिनका नाम इंग्लैंड के पीटर हिग्स और इंडिया के सत्येंद्र नाथ बोस। पीटर हिग्स के नाम से हिग्स लिया गया और सत्येंद्र नाथ बोस के नाम से बोसॉन दिया गया, इसलिए इस खोज का नाम हिग्स बोसॉन रखा गया। और इन्होंने ये भी कहा, now the science is coming to the conclusion that the perpetual creation and destruction of universe is like cosmic dance of Shiva. और इस मूर्ति के नीचे कुछ लाइन भी लिखी है। हजारों साल पहले भारत के लोगों ने नाचते हुए शिव जी की मूर्ति बनाई और आज के समय में हम कॉस्मिक डांस की पिक्चर बनाते हैं और दोनों ही पिक्चर आपस में बहुत ज्यादा मेल खाती हैं। अगर आपको इस टॉपिक के ऊपर और भी नॉलेज चाहिए तो आप हमें कमेंट में बता सकते हैं। Thank you so much इस वीडियो को एंड तक देखने के लिए। ऐसी और भी वीडियोस को देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। हर हर महादेव।